कि आप सभी का तद्दु की चनु लाउग में स्वागत है यहां मैं बनाने चाहरे हैं देखिए ढोकला रेचिपी बेशन का बहुत ही परफेक्ट तरीके से आप असानी से ढोकला बना सकते हैं इसके लिए मैंने बर्तन फिर मैं इसमें डाल रहें बेशन देखिए इस तरीके से यह मैंने फॉर्चुन का बेशन इस्तिमाल की है तो इससे चाहने की जरूरत नहीं है जिसने क्वांटिटी में आप बनाना है उसकी हिसाब से आप बेशन ले फिर मैं इसमें एड़ कर दूंगी स्वादनों स्वार नमक हाफ टेबल की स्पून और धोड़ा सही हाफ फिर इसमें डाल देंगे पानी और इसको अच्छे से घॉल देंगे बैटर को इस तरीके से पानी डाल करके एक सांथ नहीं डालना है पानी को थोड़ा धीरे-देरे करके डालना है देखे इस तरीके से इसको अच्छे से वेक्स कर लेंगे देखिए इस तरीके से यह भी गाढ़ा है तो मैं हलका से इसमोर पाइंट ढाल दूँगी देखिए आप देख सकते हैं छोड़ा सावर पाइंट ढाल दूँगी और इसको अच्छे से परफेक्ट गोल बना लेना है ढोकला की साब से न ही दम जादा गाढ़ा और नाही दम पदला मेडियम रखना है dni डेखिए इस तरीके से अब मैं इसने दश मिनट के लिए ड法 करके रख देंगी इस तरीकेसे देखे दस मीमाट बात मैंने चेक कर ली है इसा में इस तरीके से और अच्छे से चला देंगे घोल लेंगे फिर मैं इस में एड़ कर दोंगी निम्भु कर रस हपनी है दूसके रस टाल देंगे थोड़ा सा अब इसको भी अच्छे से mix कर लेंगे फिर मैं इसमें add कर दूंगी इनो देखिए यह बस मैंने एक packet इनो को add कर दे रहे हूं देखिए अब इसको भी अच्छे से mix कर लेंगे देखिए इस तरीकी से जीतना हो सक्या इसको अच्छे से mix कर लें देखिए पैटर अच्छे से perfect बन गया है जो टोगले के लिए घोल्ड है वो तो यहां पस मैंने लिए देखिए जो टिफिन डबबा आता है खाने कर टिफिन डबब मैं उसमें बना रही हूं तो इसमें मैं एड़ कर देंगी थोड़ा सथ तेल और तेल को सभी साइड बरतन पर अच्छे से लगा देंगे इस तरीके से साइड साइड की नारों पर भी अच्छे से इसको इस तरीके से सभी साइड अच्छे से लगाते नहीं तेल इससे बरतन में चीपकतर नहीं है ढोगला असानी से निकल जाता है तो इस तरीके से सभी साइड अच्छे से मैंने तेल को लगा लिए देखिये फिर लिया मैंने कड़ाई और उसमें डाल दिया पानी अभी मैं पानी की कौन्टिटी कुंट कॉछ कम डली हूँ तो इसमें और पानी डालेंगे यहां पास मैं रख दूंगी इसमें इस तरीके से कि ईस्टेंद ली हूं आप इसाफ से जो ढ़िए उसको रख सकते हैं को में इस्टेंट से मारकट में मतंड़ से भीज़ सथे हैं कर दियो कि इखें पर द्रेचे से बर्तनल देंगे मैं त्मिइन céu tool कर दूप देखी इस तरकी से मैं सभी को अच्छे से डाल लेंगे अब इसको मैं देखी कड़ाई में पंडिनी की कॉंट्री के थोड़ा और डाल ले और इसको डाल करके मैं अब उपर से ठक लोंगी कि फ्लेम को हाई रखेंगे अभी इस तरीके से मैं जो ढखकन रहते है ढखनी उससे क्या है हलकर सा आइड साइड से भाब जो निकलता है इसलिए मैं इस तरीके से बटन से आप ढख लें जिससे भाब बहार बिल्कुल भी न निकले अच्छे से कवार होगी झाल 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 झाल